नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, भारत सरकार अमेरिका से 30 predator ड्रोन को खरीदने जा रहा था, जिनमें से 10 ड्रोन इंडियन आर्मी को और 10 ड्रोन इंडियन नेवी को और 10 ड्रोन इंडियन एयरफोर्स को मिलने वाले थे। और भारत इस ड्रोन डील को बाईस हजार करोड़ रुपए में करने वाला था। और ये ड्रोन दुनिया के सबसे बेहतर ड्रोन में से एक हैं। और आज जाकर एक खबर निकल कर आ रही है कि ये डील काफी दिनों से लटकी हुई थी, जिसमें भारत की मांग थी कि अमेरिका इस ड्रोन को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के तहत भारत को दे, लेकिन अमेरिका ना ही इस ड्रोन डील के प्राइस कम कर रहा था और ना ही टेक्नोलॉजी ट्रांसफर कर रहा था। और अब ऐसे में खबर ये आई है कि भारत ने बाईस हजार करोड़ रुपए के predator ड्रोन की डील को रद्द कर दिया है। तो अब भारत किस देश से ड्रोन खरीदेगा या फिर भारत मेक इन इंडिया के तहत ही ड्रोन को बनाएगा, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जल्दी से नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों चलिए चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दरअसल दोस्तों, भारत ने अमेरिका से 30 predator ड्रोन खरीदने की योजना को होल्ड पर रख दिया है और भारत ने अपने इस निर्णय के बारे में अमेरिका को भी बता दिया है। और predator ड्रोन को खरीदने की योजना इसलिए भी ठंडे बस्ते में डाल दी गई है क्योंकि भारत के पास इस तरह के ड्रोन को बनाने की क्षमता मौजूद है। और भारत सरकार ने हाल ही में 9 फरवरी को ड्रोन के आयात या मानव रहित वाहनों यानी यूएवी के खरीद पर पाबंदी लगा दी थी। और हालांकि इस प्रतिबंध में सुरक्षा उद्देश्यों के लिए मानव रहित हवाई वाहनों के अधिग्रहण को छूट दी गई थी, फिर भी इन्हें खरीदने के लिए विशिष्ट मंजूरी की आवश्यकता थी। वहीं रक्षा मंत्रालय का कहना है कि फिलहाल इस डील को रद्द ही समझा जाए और 30 predator ड्रोन में से तीनों सेनाओं को 10-10 ड्रोन मिलने वाले थे। और बता दें कि तीनों सेनाओं के लिए खरीदे जाने वाले इन ड्रोन पर 3 अरब अमेरिकी डॉलर जो करीब करीब बाईस हजार करोड़ रुपए का खर्च आने वाला था। हालांकि भारतीय नौसेना पहले ही दो सर्विलांस predator ड्रोन अमेरिकी कंपनी से लीज पर ले चुकी है और इसका इस्तेमाल चीन और पाकिस्तान बॉर्डर पर दुश्मन के नापाक हरकतों के टोह लेने के लिए किया जा रहा है। और हो सकता है कि predator ड्रोन को खरीदने की योजना इसलिए भी होल्ड पर रख दी गई हो क्योंकि भारत के पास इस तरह के ड्रोन को बनाने की क्षमता मौजूद हो। और वर्तमान में भारत इजराइल के हीरोन ड्रोन को अपग्रेड कर रहा है। वहीं प्रीडेटर टाइप के ड्रोन को हथियारों से भी लैस किया जा सकता है और इसमें मिसाइलों और लेजर गाइडेड बमों को भी निशाने पर लगाया जा सकता है। और आर्म पेलोड के साथ एक प्रीडेटर प्लेटफॉर्म ड्रोन की कीमत लगभग 10 करोड़ डॉलर आती है, लेकिन इसे मेंटेनेंस करने में 27 घंटे का समय लग जाता है। वहीं भारतीय सेना इस तरह के ड्रोन का इस्तेमाल अदन की खाड़ी से इंडोनेशिया में सुंडा जलमडरू मध्य तक समुद्री निगरानी करने के लिए करती है। और predator ड्रोन सीमाई क्षेत्रों में दुश्मन की नापाक हरकतों की टोह भी लेता है और साथ ही खुफिया जानकारी भी जुटाकर दुश्मन के ठिकानों पर ताबड़तोड़ हमला करता है। और यह ड्रोन 35 घंटे तक आसमान में टोह लेने में सक्षम है। वहीं भारत हर तरह के हथियारों और रक्षा उपकरणों का निर्माण और विकास अब स्वदेशी तकनीक पर ही करना चाहता है और यही कारण है कि अमेरिका के साथ तीन अरब डॉलर का यह सौदा एक तरह से रद्द हो चुका है। वहीं आपको बता दूं कि भारत अब बाहर से ड्रोन ना खरीदकर देश में ही ऐसे ड्रोन्स को बनाने पर जोर दे रहा है और इसी कड़ी में अब डीआरडीओ मार्स तक मीडियम ऊंचाई वाले मेल ड्रोन को भी उतार सकता है और भारत मध्यम ऊंचाई वाली सैटेलाइट पर भी विचार कर रहा है। और जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि भारत पहले ही स्वार्म ड्रोन को बनाकर दिखा चुका है और डीआरडीओ के अलावा और भी भारतीय कंपनियां अमेरिकी predator drone जैसे ही ड्रोन पर कार्य कर रही हैं और जल्द ही ऐसी खबर भी आना स्टार्ट हो जाएंगी कि भारत ने प्रीडेटर जैसा ड्रोन बना लिया है। अब आप लोगों का क्या कहना है भारत के इस फैसले पर कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि defence से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें और कोई भी खबरें छूटे नहीं। धन्यवाद।